कहते हैं कि जब उपरवाला देता है तो छपड़ पाड़ के देता है बस उपरवाली की निगा आप पर सही होने चाहिए आपकी डूबी किस्मत कब उठ जाएगी ये कोई नहीं जानता मगर हां संघर्ष संघर्ष आपको हर वक्त करना होगा और जो शक संघर्ष से डर गया वो अपने जिंदगी में कभी कामियाबी नहीं पाता है ये महिला भी एक ऐसी इंस्पिरेशन बन के साबने आई है जिसने खूब संघर्ष किया और उसका संघर्ष आज सफल हो गया हम यहाँ पर जिकर कर रहे हैं रानो मंडल का रानो मंडल एक ऐसी महिला जिसने लाखों दिलों को राज किया और लाखों से जादा ही करोडों दिलों पर उनकी अवास का जादू भी चला रानो मंडल पश्चिम बंगाल की एक सधारन महिला जो अपने पेट को पालने के लिए जो अपनी भूख को मिटाने के लिए भीग तक मांगती थी कुछ गाने गुन गुनाती थी जिसे कुछ पैसे से वो रोती खा सके उस रानो मंडल ने कभी ये नहीं सोचा होगा कि कुछ इसकदर उनकी कहानी पलट चाहेगी रानो मंडल जो अब ऐसे फेमस परसनालिटी बन गई तब रानो मंडल की जिन्दगी से जुड़े कई एहम खुलासे होने लगे रानो मंडल की बेटी भी अब सामने आ गई है जिन्होंने तमाम चुका देने वाले खुलासे किये हैं रानो मंडल के पती जिन्दग है ये जान कर आपके पेरो तले जमीन किसल जाएगी रानो मंडल ने दोश शादी कर रखी थी, अब आखिरकार कौन से पती जिंदा है? रानो मंडल की बेटी यहाँ पर उनकी जिंदगी से जुड़े कुछ ऐसे एहन खुलासे कर रही है, जिस खुलासे के बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे, परिशान हो जाएंगे कि अस में लोगों की जिन्देगी में हो क्या रहा है आप देखिए हमारे ये खास रिपोर्ट जहां पर रानो मंडल की बेटी किस तरीके से यहां ये बड़े खुलासे करती देखी गई क्या हुआ कैसे हुआ और कब हुआ देखिए ये खास रिपोर्ट लगतार सोशल सेंसेशन भी भी हैरान हो जाएंगे अब रानो मंडल की बेटी यानि की एलीजा बैत का खुलासा है कि मुझे नहीं पता था कि मेरी मां रेल्वे स्टेशन पर गाती थी मैं उनसे जादा नहीं मिल पाती थी मैं कुछ दिन पहले कॉलकता के धर्म ताला गई थी वहां पर मां को बस स् पूछते हैं यहाँ पर इलीजाबेत ने अब रानो मंडल के पती को लेकर खुलासा किया है उन्होंने कहा है कि मैंने कई बार कोशिश की कि मा मेरे साथ रहे लेकिन उन्होंने आने से इंकार कर दिया अब जंता मेरे उपर आरोप लगा रही है मैं कहा जाऊं रानो मंडल की बेटी ने कहा, मा ने दो शादिया की थी, दोनों शादियों से उनको चार बच्चे हैं, रानों के पहले पती मेरे पिता है, कुछ साल बाद ही उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया, और दूसरी शादी से जो उनको दो बच्चे हैं, वो शायद मंबई में ही रहते ह उनका दूसरा पती अब भी जिन्दा है, आपको बता दे कि रानों मंडल ने अपना तीसरा गाना भी रिकॉर्ट कर लिया है, इस तीसरे गाने का वीडियो हिमेश शम्या ने अपने इंस्टाग्राम एकाउंट पर भी सांचा किया, इस नए गाने में सबसे खास बात ये र आपको बता दे कर दोनों ही पती का खुलासा हो गया है, यहां पर बेटी ने साफतोर पर कह दिया है कि उनके एक पिता जिंदा है, हलाकि वो उने पिता नहीं मानती है, मगर उनकी दूसरे पिता ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया था, अब ऐसे में जो रानों मंडल न जिस तरीके से बेटी का ये खुलासा हुआ है, क्या अब वो जो है रानों मंडल की जिंदगी में वापस आ जाएंगे, जिस तरीके से उनकी बेटी अलिजाबेत को देखा जा रहा है, वो यहां पर अपनी मां से 10 साल तक जुदा रही और 10 साल से जुदा रहने के बाद भी उनको जब दिखा कि उनकी मा के पास अब शोहरत आ रही है, पेम आ रहा है, तब वो अपनी मा के पास वापस लॉट आई, मगर ऐसे में जिस तरीके से रानों मंडल की किस्मत चमकी है, रातो रात वो सूपरस्टार बनी है, इसके पीछे की कहानी कुछ और नहीं, बलकि संगर्श है, रानों मंडल ने जिस तरीके से 10 साल से संगर्श किया है, बीक मांग के गाने गाकर जिस तरीके से वो अपने पेट को भर रही थी, आज वो इस मुकाम पर पहुचने के लायक है, देखा रानों मंडल की बेटी का खुलासा सुना, किस तरीके से रानों मंडल की बेटी ने कहा कि उनके पती जिंदा है यानि कि यहाँ पर जिस पती का जिकर किया जारा है वो पती उनके दूसरे पती है रानो मंडल के पहले पती ने इस दुनिया को अल्विदा कह दिया था मगर उसके बाद रानो मंडल ने दूसरी शादी की और दूसरी शादी से भी उन्हें दो बच्चे हुए रानो मंडल की जिन्देगी से जुड़े एक ऐसे एहम खुलासे से परधा भी हट गया है कि रानो मंडल को एक नहीं दो नहीं बलकि चार बच्चे हैं पहली शादी से उन्हें दो बच्चे हुए और फिर दूसरी शादी से उन्हें दो बच्चे हुए जिसमें से तीन बच्चे अपनी मा को पूछते नहीं है, रानो मंडल की बेटी का कहना है कि वो ही अपनी मा की देख रेक कर रही थी, मगर अगर सचाई पर निगा डाली जाए तो रानो मंडल तो अकेली ही थी, रानो मंडल तो अकेली ही स्टेशन पर गाना गाती थी, रानो म रानो मंडल की बेटी का ये बड़ा खुलासा कि उनके पती जिन्दा है और वो मंबई में ही है ये यकीनन ही हिरान करते ने वाला है अब ऐसे में जिस तरीके से बेटी मा के पास वापस आ गई ये देखने वाली बात रहेगी कि क्या रानो मंडल के दूसरे पती जिन्होंने उन्हें छोड़ दिया था अब पेमस हो जाने के बाद क्या वो भी वापस आएंगे क्योंकि यही जिन्दगी है उकते सूरच को सलाम जब सूरच धल जाता है तब कोई देखता भी नहीं है और रानो मंडल की जिन्दगी भी कुछ इसकदर ही रही रानो मंडल ने जब यह उठता है कि क्या रानो मंडल की जिन्दगी में क्या उनके दूसरे पती भी वापस आएंगे क्या रानो मंडल अपने दूसरे पती को एक्सेप्ट करेंगी यह तमाम चीजें तमाम घटनाएं जो लगातार खुल रही हैं लगातार सामने आ रही है इससे रानो मंडल किया है फिलालाच के इस प्रोग्राम में बस इतना ही पर हां आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना पूलें